Hello friends, welcome back to my channel yasmeen's kitchen hub. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सुपर टेस्टी मिठाई की रेसिपी। आज मैं आपको बनाना बताऊंगी कि किस तरह से आप मार्केट में मिलने वाली हज़ारों रुपए वाली मिठाई को सिर्फ पचास से साठ रुपए में ही घर पर बनाकर रेडी कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए आपको ना ही तो घंटों गैस जलाने की ज़रूरत है, ना ही आपको इसे घंटों खड़े होकर पकाने की ज़रूरत। बिना गैस जलाए ही आप इसे पाँच से दस मिनट में घर पर बनाकर रेडी कर सकते हैं। बनाना बेहद आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी मिठाई बनकर रेडी होती है। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इस मज़ेदार मिठाई को बनाकर रेडी करेंगे। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं पाँच ब्रेड के स्लाइस। मैं यहाँ पर वाइट ब्रेड का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप भी इस मज़ेदार मिठाई को बनाने के लिए वाइट ब्रेड का ही इस्तेमाल करें। अब हम किसी नाइफ़ या सीज़र की हेल्प से सभी ब्रेड के कॉर्नर्स कट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम सभी ब्रेड के कॉर्नर्स कट कर कर रेडी कर लेंगे। बचे हुए ब्रेड के कॉर्नर्स का आप स्नैक्स बना लीजिए या आप इसके ब्रेड क्रम्स बना लीजिए, जिसे आप लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। इनकी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोडेड है, आप जाकर ज़रूर देखिएगा। ये देखिए, सभी ब्रेड के हमने कॉर्नर्स कट कर कर रेडी कर लिए हैं। अब हम ब्रेड को इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे, क्योंकि इस मिठाई को बनाने के लिए हमें बिल्कुल बारीक ब्रेड चाहिए। तो हम पहले ब्रेड को इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे। उसके बाद हम इसे मिक्सी के जार में ऐड कर कर इसका बारीक पाउडर बनाकर रेडी कर लेंगे। तो ब्रेड को हमने छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लिया है। यहाँ पर हमने ले लिया है मिक्सी का जार। सभी ब्रेड हम इसमें ऐड कर देंगे और इन्हें हम बिल्कुल बारीक पीस लेंगे, क्योंकि जितने ज़्यादा बारीक हमारे ब्रेड पिसे हुए होंगे उतनी ही ज़्यादा खाने में टेस्टी हमारी मिठाई लगेगी। तो सभी ब्रेड हमने जार में ऐड कर दिया है। इनको हम बिल्कुल बारीक पीस कर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, ब्रेड को मैंने बिल्कुल बारीक पीस लिया है। मैं आपको दिखाती हूँ कितना ज़्यादा बारीक मैंने इन्हें पीस कर रेडी किया है। ब्रेड हमारे रेडी हो चुके हैं, इन्हें हम रख देंगे साइड में। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। यहाँ पर हमने ले लिया है एक मिक्सिंग बाउल। इसमें हम ऐड करेंगे four table spoon sugar powder. मेरे पास sugar powder है तो मैं उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास sugar powder नहीं है तो आप फोर टेबल स्पून चीनी को बिल्कुल बारीक पीस लीजिए, उसके बाद आप उसका इस्तेमाल कर लीजिए।
अब हम इस
इसमें ऐड करेंगे ब्रेड, जिसे हमने बिल्कुल बारीक पीस कर रेडी किया है। ब्रेड को हमने मिक्सिंग बाउल में ऐड कर दिया है। मिठाई को बिल्कुल मावे वाला टेस्ट देने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक cup milk powder. Milk powder add करने से मिठाई की हमारी बाइंडिंग अच्छी होगी और टेक्सचर तो इसका कमाल का आएगा। मिठाई को सुपर टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे फोर टेबल स्पून डेसिकेटेड कोकोनट, जिसे हम नारियल का बारूदा या गिरी का बारूदा भी कहते हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप इसे ऐड कर लीजिए, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इन ड्राई Ingradiants को अच्छे से मिक्स कर देंगे। स्पून को मैंने रख दिया है साइड में, हाथों की हेल्प से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिठाई को सुपर टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून देसी घी। घी ऐड करने से हमारी मिठाई में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। घी ऐड करने के बाद इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं इसकी इस तरह से बाइंडिंग हो रही है, लेकिन ये हल्का सा ड्राई भी है। तो इसकी बाइंडिंग अच्छे से हो जाए उसके लिए मैंने यहाँ पर ले ली है टू टेबल स्पून दूध की मलाई। मेरी मलाई थोड़ी ड्राई है, मैंने इसमें दूध नहीं लिया है। आप जब दूध की मलाई लें तो आप उसमें थोड़ा सा दूध भी ले लीजिए।
ये देखिए, मलाई ऐड करने के बाद इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और जो हमारी बची हुई दूध की मलाई थी उसमें मैंने टू टेबल स्पून दूध ऐड कर लिया है और सभी मलाई हम इसमें ऐड कर देंगे और इसका हम एक डो बनाकर रेडी कर लेंगे। इस मज़ेदार मिठाई को बनाने के लिए हमारा ज़्यादा मलाई का इस्तेमाल नहीं होएगा, सिर्फ तीन से चार टेबल स्पून मलाई में ही हमारी ये मज़ेदार मिठाई बनकर रेडी हो जाएगी। इसमें हमें ज़्यादा मलाई ऐड नहीं करनी है, नहीं तो हमारी मिठाई का मिक्स पतला हो जाएगा और ये सेट होने में परेशान करेगा और टाइम भी ज़्यादा लेगा।
जाएगी।
तो देखिए, मलाई का मिक्स सेट करने के बाद इसे हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारी मिठाई खाने में बिल्कुल मावे वाली लगे। तो ये देखिए, इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे इस तरह से दो भागों में कर लेंगे, क्योंकि हम दो लेयर वाली मिठाई बना रहे हैं तो हम इसे बिल्कुल बराबर दो भागों में कर लेंगे। ये देखिए, इसे हमने दो भागों में कर लिया है। अब हम इसके एक भाग को उठाकर रख देंगे साइड में और ये जो बचा हुआ हमारा मिठाई का मिक्स है इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा ग्रीन food color. थोड़ा सा ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी दूध, ताकि ये जो हमने food color ऐड किया है वो अच्छे से हमारी मिठाई में मिक्स हो जाए। मैं यहाँ पर ग्रीन food color का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अपनी पसंद से यहाँ पर किसी भी food color का इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे तो आप इसे बिना food color के भी बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा हमारी मिठाई में ग्रीन कलर आया है। अब हम इसे रख देंगे साइड में। चलते हैं इसे सेट करने के प्रोसेस पर। तो मिठाई को सेट करने के लिए आप यहाँ पर कोई भी इस तरह का बॉक्स ले लीजिए, उस पर आप हल्का सा बटर या घी लगाकर उसे अच्छे से ग्रीस कर लीजिए ताकि आपकी मिठाई इजीली डीमोल्ट हो जाए। मैंने बॉक्स को अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब हम इस पर ऐड कर देंगे बटर पेपर। मेरे पास बटर पेपर है तो मैं उसका इस्तेमाल कर रही हूँ, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। बटर पेपर पे भी मैं हल्का सा बटर लगा दूंगी। मोल्ट हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इस पर ऐड कर देंगे जो हमने ग्रीन वाला मिठाई का मिक्स बनाकर रेडी किया था वो ऐड कर देंगे। उसे हम पूरे बॉक्स पर अच्छे से फैला लेंगे। पूरे बॉक्स पर हमें इसे इक्वली सेट करना है, ये नहीं कि कहीं पर ज़्यादा है और कहीं पर कम है, इक्वली हमें इसे सेट करना है। तो देखिए, ग्रीन मिक्स को हमने अच्छे से सेट कर दिया है। अब हम इस पर ऐड कर देंगे जो हमने बिना कलर वाला मिठाई का मिक्स उठाकर रखा था, वो हम इस पर इक्वली सेट कर देंगे। और इसे हम किसी स्पून या किसी स्पैचुला की हेल्प से इस तरह से अच्छे से एकसार कर लेंगे ताकि मिठाई हमारी अच्छे से सेट हो जाए और प्यारा से हमारे मिठाई के पीसेस बने। ये देखिए, इसे हमने अच्छे से सेट कर लिया है। अब हम इसे कवर कर कर एक घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे ताकि मिठाई हमारी अच्छे से सेट हो जाए। मिठाई को हमने एक घंटे के बाद फ्रीज़ में से निकाल लिया है। मिठाई हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है। ये देखिए कितने अच्छे से हमारी मिठाई सेट हुई है। अब हम इसे डिमोल्ड कर लेंगे। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर किया कीजिए, वो आपकी तरफ से इनाम होता है हमारे लिए। ये देखिए कितनी प्यारी हमारी मिठाई सेट हुई है। अब हम इस पर से बटर पेपर हटा देंगे।
ये देखिए, आप देख सकते हैं, देखने में ही कितनी प्यारी हमारी मिठाई लग रही है और मिठाई हमारी कितने अच्छे से सेट हुई है। अब हम मिठाई की कटिंग कर लेंगे। जब तक मैं मिठाई की कटिंग कर रही हूँ, तब तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी नई रेसिपी मिस ना कर सकें। मैं यहाँ पर मिठाई को स्क्वायर पीसेस में कट कर रही हूँ। आप अपनी पसंद से इसे किसी भी शेप में कट कर कर रेडी कर सकते हैं। आपको मेरे कटिंग करने से ही पता चल रहा होगा कितनी प्यारी हमारी मिठाई बनकर रेडी हुई है। मैं आपको इसे पास से दिखाती हूँ कितने अच्छे से हमारी मिठाई सेट हुई है। देखने में कितनी ज़्यादा खूबसूरत हमारी मिठाई लग रही है। जितनी ज़्यादा ये देखने में अच्छी है, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करें। आप चाहें तो आप मिठाई को इसी तरह से स्क्वायर पीसेस में सर्व कर लीजिए, नहीं तो आप इसे इस तरह से ट्रायंगल शेप में भी कट कर सकते हैं। ये देखिए कितनी प्यारी हमारी मिठाई बनकर रेडी हुई है। आप एक बार मेरी इस रेसिपी से इस मज़ेदार मिठाई को ज़रूर बनाकर ट्राई करें। ये आपके घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। यकीन मानना, आप जब मेरी इस रेसिपी से एक बार इस मिठाई को बनाएंगे तो आप मार्केट से मिठाई लाना भूल जाएंगे। इतनी ज़्यादा टेस्टी हमारी मिठाई बनकर रेडी होती है। और बनाना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, सिर्फ 5 मिनट में हमारी ये मज़ेदार मिठाई बनकर रेडी हो जाती है। बाकी 1 घंटा तो इसे सेट होने में लगता है। आप सोच रहे होंगे कि कह रही हैं कि ये मिठाई 5 मिनट में बनकर रेडी हो जाएगी और वीडियो इतनी बड़ी है। मैंने इसकी वीडियो बनाई थी, सभी चीज़ों को कैमरे में कैप्चर करने में टाइम लगता है, इसलिए मेरी वीडियो थोड़ी बड़ी हो चुकी है। लेकिन जब आप इस मिठाई को घर पर बनाएंगे तो आपकी मिठाई सिर्फ 5 मिनट में ही बनकर रेडी होएगी। कम मेहनत और कम खर्च में हमारी मज़ेदार मिठाई बनकर रेडी हो चुकी है। आप एक बार इस रक्षाबंधन पर इस मज़ेदार मिठाई को ज़रूर बनाकर ट्राई करें और मुझे कमेंट कर कर लाजमी बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें और ऐसी यूनिक रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।